Hello traders, welcome to my channel price action matter. And दोस्तों यहाँ पे आज हम लोग देखने वाले हैं आईओसी स्टॉक के बारे में, that is Indian Oil Corporation. ठीक है, अभी कुछ अच्छे लेवल्स पे है तो इसको हम लोग डिस्कस करेंगे। वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। एंड दोस्तों यहाँ पे अगर आप में से जो नए हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन पे हिट कर दो। एंड दोस्तों यहाँ पे आपको स्विंग ट्रेडिंग से रिलेटेड सारी चीज़ें मिलेंगी। एंड दोस्तों अगर आपको कोई डीमैट अकाउंट की नीड हो तो यहाँ पे मेरे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप अपना एक नया free of the cost demat account open कर सकते हो। तो दोस्तों देखो आईओसी में भी मंथली टाइम फ्रेम में आपको क्या दिख रहा है, कहीं ना कहीं एक बैक टू बैक यहाँ पे एक अच्छा सॉलिड मोमेंटम है। एंड इधर इस कैंडल में एक थोड़ा सा रिजेक्शन देखने को मिला है, ठीक है। एंड इधर पे देखोगे तो इस लेवल का एक ब्रेकआउट भी हुआ है जो कि इसके ऑल टाइम हाई भी है, ठीक है। एंड इधर पे अगर हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे वीकली टाइम फ्रेम में आपको क्या दिखाई दे रहा है, तो वीकली टाइम फ्रेम में कहीं ना कहीं अभी ये एक रिटेस्ट मोड पे है। आप देखोगे यहाँ से कितनी अच्छी एक रैली दिया था स्टॉक ने। एंड अगेन ये एक इसका इंपॉर्टेंट लेवल था, इसके यहाँ से ही एक रिजेक्शन आया है, एक बार यहाँ से और आ चुका है, तो दो बार यहाँ से कहीं ना कहीं रिजेक्शन आपको मिल चुका है। तो यहाँ पे अभी देखोगे डेली टाइम फ्रेम में आपको क्या दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो डेली टाइम फ्रेम में भी कहीं ना कहीं दोस्तों स्टॉक में एक चैनल जैसा फॉर्म हो रहा है, आई होप आप देख पा रहे होगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर देखो मैं ट्रेंड लाइन लेता हूँ एंड ट्रेंड लाइन से कुछ इस तरीके से ये फॉर्म करता हूँ तो आपको यहाँ से क्लियरली समझ में आ जाएगा। एंड एक ट्रेंड लाइन अगर मैं आपको इधर से बना के दिखाऊँ, ठीक है, तो आपको ये चैनल अभी दिखेगा, ठीक है। एंड इसको भी हम लोग और भी करेक्ट करेंगे। एंड देखोगे फोर आवर्स में कहीं ना कहीं अभी फोर आवर में भी टू हंड्रेड मूविंग एवरेज से दूर है। एंड देखोगे किस तरीके से यहाँ पे ये अपने इस चैनल पे ट्रेड कर रहा है। एंड इधर पे अगर हम लोग वन आवर टाइम फ्रेम को देखते हैं तो आपको और भी क्लियरली यहाँ से ये चैनल दिखाई देगा, ठीक है। तो इधर पे अभी देखोगे करना क्या है, जैसे ही दोस्तों अभी यहाँ पे नया आप ट्रेड कब ले सकते हो, क्योंकि दोस्तों अभी क्या है ना, अभी ये डाउन ट्रेंड में है। आप देखोगे कैसे ये लोअर लोस का फॉर्मेशन करता जा रहा है, कुड भी पॉसिबल यहाँ से ये और नीचे आ जाए, ठीक है। इस तरीके से दोस्तों स्टॉक की मोमेंटम रहती है, नहीं कोई नहीं बता सकता है कि कब तक ये कंसोलिडेशन चलेगा, ठीक है। एंड जिस तरीके से अभी मोमेंटम है एंड अभी कहीं ना कहीं अभी भी मार्केट में मैंने अभी एक वीडियो बनाया है मिड कैप्स को लेके, ठीक है। तो उसमें आपको मैंने क्लियरली यही बताया कि अभी जो आज ये ग्रीन कैंडल बना है इसको अभी पूरी तरीके से हम लोग ये नहीं समझ सकते कि यहाँ से एक रिवर्सल आ जाएगा, ठीक है। बट दोस्तों कुछ जगह पे हम लोग एक पोजीशन बना सकते हैं विथ प्रॉपर स्टॉप लॉस। तो अभी इस जो ये जो शेयर है आप देखोगे अभी कहीं ना कहीं अगर मैं आपको दिखाऊं टू आवर टाइम फ्रेम में तो वहाँ पे आपको एक चीज़ समझ में आएगी कि इधर पे देखोगे तो काफ़ी अच्छा एक सपोर्ट यहाँ से लिया है टू आवर का, ठीक है। टू आवर्स टाइम फ्रेम में आप देखोगे टू हंड्रेड ई एम ए का सपोर्ट लिया हुआ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों यहाँ से एक अच्छा बाउंस भी आ सकता है। अगर मैं आपको पीछे चल के दिखाऊं तो स्टॉक में इससे पहले भी कहीं ना कहीं टू आवर को यहाँ पे रिस्पेक्ट दिया है, ठीक है। उसके बाद में इसके ब्रेकआउट पे ही एक अच्छा बाउंस आया है। तो इस तरीके से भी कुछ स्टॉक्स में होता है एंड यहाँ पे एक अच्छा पॉइंट रहेगा। अगर दोस्तों देखो यहाँ पे आप खरीद रहे हो तो आप कहीं ना कहीं आप स्टॉप लॉसेस बड़े रखोगे, बट यहाँ पे आपको स्टॉप लॉसेस अच्छे मिलेंगे क्योंकि मूविंग एवरेज के पास में है एंड जनरली देखा गया है कि मूविंग एवरेज से एक अच्छा बाउंस आ सकता है, ठीक है। बट यहाँ पे हमको ट्रेड कब लेना है, ट्रेड हम लोग डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पे ये लेवल्स आपके लिए मैं मार्क कर दे रहा हूँ एंड इसके ऊपर ही यहाँ पे एक ट्रेड अच्छा यहाँ पे दिखाई दे रहा है मुझे। तो यहाँ से अगर आप ट्रेड लेते हो तो कहीं ना कहीं टू हंड्रेड टू ट्वेंटी तक के टारगेट्स आपको मिल जाएंगे, जो कि अगर हम लोग मेज़र करें तो कहीं ना कहीं दोस्तों सेवन परसेंट एट परसेंट तक के टारगेट यहाँ से मिल सकते हैं। एंड अगर थोड़ा सा रिस्की ट्रेडर हो आप, ठीक है, थोड़ा सा रिस्क अफोर्ड कर सकते हो तो कहीं ना कहीं मैं कहूँगा यहाँ से भी एक अच्छी एंट्री बन सकती है। एंड इसमें भी स्टॉप लॉसेज मूविंग एवरेज के एंड इस कैंडल के नीचे आप रख सकते हो एंड टारगेट अपने आप यहाँ तक के ही प्लान करोगे तो देखोगे यहाँ से पंद्रह परसेंट के टारगेट मिल रहे हैं, ठीक है। And five percent six percent के अराउंड यहाँ पे आपको स्टॉप लॉसेज हैं, ठीक है। तो कहीं ना कहीं one is to two point five का यहाँ पे आपको रिस्क रिवॉर्ड मिल रहा है, तो उस हिसाब से यहाँ पे आप प्लानिंग कर सकते हो। एंड जनरली दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि इस तरीके के सेटअप में अगर यहाँ से ये सीधे निकल गया तो बहुत अच्छा एक रैली आता है। एंड एक केस और भी होता है कि इधर से ऐसे डब्लू फॉर्म करके जाएगा, ठीक है, तो ऐसे भी हो सकता है। तो उसी हिसाब से आप लोग प्लानिंग करोगे। एंड एंड दोस्तों अगर किसी और स्टॉक के बारे में आपको जानना हो तो मुझे ज़रूर से आप बता सकते हो। एंड देखोगे अभी यहाँ पे भी थर्टी मिनट टाइम फ्रेम में भी ये एक रेसिस्टेंस लेवल ही है, ये मूविंग एवरेज को भी रेसिस्ट करके ये अगेन नीचे जा सकता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों अभी क्योंकि ये ऊपर है, ठीक है, तो जब ये लेवल ब्रेक हो जाए तभी आप एंट्री लेना, अदरवाइज जब ये आपको दोबारा से इस लेवल पे मिले वन सिक्स टू पे के लेवल पे मिले, यहाँ से कोई ग्रीन कैंडल फॉर्म हो तो ये आप यहाँ ले लेना, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे अभी थोड़ा सा रिस्की रहेगा क्योंकि स्टॉक ऊपर जाके भी यहाँ से रेसिस्टेंस लेके नीचे भी आ सकता है। एंड इसके ऊपर कहीं ना कहीं दोस्तों अगर एक अच्छी क्लोजिंग होती है तो आने वाले टाइम में टू हंड्रेड के टारगेट्स डेफिनेटली दिखेंगे, ठीक है। तो उसी हिसाब से दोस्तों यहाँ पे आपको प्लानिंग करनी है एंड स्टॉप लॉसेस को ज़रूर से फॉलो रखना, क्योंकि दोस्तों देखो अभी ये कहीं ना कहीं pse stocks हो गए या मिड कैप के स्टॉक्स हो गए, तो इसमें जब भी सेलिंग आती है बहुत बड़ी सेलिंग आ जाती है, ठीक है, एंड काफ़ी रैली भी कर चुके हैं। तो ऐसे में दोस्तों स्टॉप लॉस एंड कम क्वांटिटी के साथ ही काम करना, बहुत बड़ी क्वांटिटी के साथ में काम मत करना एंड थोड़ा फोकस अपना आप लोग लार्ज कैप की तरफ शिफ्ट करिए, ठीक है। तो वहाँ पे भी काफ़ी अच्छे पोटेंशियल दिख रहे हैं, तो उनमें भी अच्छे स्टॉक्स हैं, वहाँ पे भी आपको नज़र रखनी चाहिए। एंड आई होप आपको एनालिसिस अच्छा लगा है, एंड अगर अच्छा लगा है तो मुझे ज़रूर से आप कमेंट करके बता सकते हो एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, bye bye, see you, take care.